फ्रेंड्स, आज हम बनाएँगे भिंडी प्याज की ऐसी सब्ज़ी जिससे दो की जगह चार रोटी खाएँगे, फिर भी मन नहीं भरेगा। तो सबसे पहले हम लेंगे यहाँ पे 300 ग्राम भिंडी। भिंडी को अच्छे से धोकर सूखे कपड़े से पोंछ दे ताकि भिंडी में पानी नहीं रहे। और अब आपको भिंडी को पीसेस में कट कर लेना है। तो यहाँ पर आपको एक भिंडी में तीन पीसेस करना है। सभी भिंडी को कट करने के बाद आप इसे प्लेट में डाल लें और आप यहाँ पर देख सकते हैं कि एक इंच जितना लंबा लंबा टुकड़ों में मैंने भिंडी को कट कर लिया है और इस भिंडी के लिए आपको भिंडी ताज़ी और हरी चाहिए, नरम भी चाहिए। और यहाँ पर मैंने दो प्याज को चार टुकड़ों में कट करके और कली अलग कर लिया है और अंदर का जो पार्ट है उसे अलग कर लिया है। तो इन प्याज को खलबली में मैंने डाल दिया है। साथ ही चार से पाँच लहसुन की कली ली है और दो हरी मिर्च को टुकड़ों में तोड़ के लिया है। और इसे आपको कूट लेना है या आप मिक्सी जार में डाल करके और दरदरा सा चाहे तो करके ले सकते हैं। तो यहाँ पर मैंने खलबली में इन हरी मिर्च, लहसुन के और प्याज को कूट लिया है, बिल्कुल इस तरीके से। और यहाँ पर मैं कढ़ाई चढ़ाई है और इसमें डालेंगे दो बड़े चम्मच तेल। तेल अच्छे से गर्म हो जाएगा, उसके बाद हम जो प्याज का कली अलग करके रखा था वो डाल देंगे। और हाई फ्लेम पर आपको प्याज को दो मिनट तक फ्राई कर लेना है। प्याज को हाई फ्लेम पर फ्राई करेंगे ताकि इसमें क्रंची बनी रहे। और दो मिनट बाद आप देख सकते हैं कि प्याज अच्छे से फ्राई हो गए हैं। तो और उसी कढ़ाई में हम भिंडी को भी फ्राई कर लेते हैं। तो यहाँ पर आपको भिंडी को भी फ्राई कर लेना है। तो भिंडी का कलर बरकरार रहे, जिसके लिए आप एक चौथाई चम्मच हल्दी डाल दीजिए और हल्दी डालकर आपको यहाँ पर भिंडी को फ्राई करना है। तो यहाँ पर दो मिनट हाई फ्लेम पर भिंडी को फ्राई करना है और आप देख सकते हैं कि भिंडी बिल्कुल चिपचिपा नहीं होते हैं और भिंडी अच्छे से फ्राई भी हो जाते हैं और एक दूसरे में चिपकते भी नहीं। भिंडी को यहाँ पर ढकेंगे नहीं और खुले में दो मिनट हाई फ्लेम पर फ्राई कर लेंगे और दो मिनट बाद आप देख सकते हैं कि भिंडी अच्छे से फ्राई हो गई है और कितनी अच्छी भी दिख रही है। तो यहीं पर हम भिंडी को कढ़ाई से अलग कर लेंगे। थोड़ा एक्स्ट्रा ऑयल रहता है जिसको आप किनारे से छोलनी रोक करके एक्स्ट्रा तेल को गर जाने दे। उसके बाद आप यहाँ पर देख सकते हैं कि भिंडी कितनी अच्छी फ्राई भी हो गई है। सेम कढ़ाई और तेल में डालेंगे आधा टेबल स्पून जीरा। जीरा जैसे ही चटकने लगे उसके बाद हम डाल देंगे यहीं पे जो पेस्ट हमने, पेस्ट नहीं, जो दरदरा सा हमने लहसुन, प्याज और हरी मिर्च को दरदरा सा करके लिया था उसको यहीं पर डाल देंगे और फ्लेम को हाई ही रखेंगे और एक मिनट तक इन्हें फ्राई कर लेते हैं। एक मिनट बाद हम इसमें देख सकते हैं कि अच्छे से फ्राई हो गए हैं। तो यहीं पर हम डाल देते हैं टमाटर का पेस्ट। तो एक टमाटर को मैंने पीस करके लिया है और यहाँ पर डाल करके हम एक से दो मिनट तक, एक से दो मिनट तक भूने। उसके बाद हम क्या करेंगे कि इसमें मसाला ऐड करेंगे। तो पहले मैं यहाँ पर दो मिनट तक टमाटर वाली पेस्ट को भून लेते हैं और दो मिनट बाद अब हम यहाँ पर इसके अंदर मसाले डाल देते हैं। एक चम्मच लाल मिर्च पाउडर, आधा चम्मच हल्दी पाउडर, एक चम्मच धनिया पाउडर, एक चम्मच आमचूर पाउडर और स्वाद अनुसार नमक डालेंगे और सभी चीज़ों को एक मिनट तक भून लेते हैं। और आप देख सकते हैं कि मसाले जो है अच्छे से भुन गई है। तो यहीं पर हम आधा गिलास जितना पानी डाल देंगे। आप अपने हिसाब से पानी डालिएगा, जैसे कि जो आप ग्रेवी पसंद करते हो। अच्छे से मिला देंगे और उसके बाद हम डाल देंगे फ्राई की हुई भिंडी। तो यहाँ पर मैंने भिंडी डाल दिया है और साथ ही डाल देते हैं टमाटर। तो यहाँ पर मैंने एक टमाटर को लंबे स्लाइसेस में कट करके लिया है और उसके बाद हम क्या करेंगे कि मिला देंगे इन सभी चीज़ों को। और यहाँ पर अच्छे से मिला दिया मैंने सब्ज़ी को और अब यहीं पर ढक करके चार से पाँच मिनट तक कुक होने देते हैं। चार से पाँच मिनट बाद ढक्कन हटा के और यहीं पर डाल देते हैं फ्राई की हुई प्याज और प्याज डालकर हम इसे एक बार चला लेंगे और यहीं पर डाल देंगे गरम मसाला। तो यहाँ पर मैंने एक चम्मच जितना गरम मसाला डाला है, इससे सब्ज़ी का टेस्ट और दुगुना बढ़ जाता है। एक बार चला लेंगे और कवर करके दो मिनट और पकने देते हैं। और अब यहाँ पर भिंडी प्याज की बहुत ही मज़ेदार स्वादिष्ट सब्ज़ी बनकर बिल्कुल तैयार है। आप इस सब्ज़ी को पूड़ी, पराठा या चावल के साथ भी सर्व कर सकते हैं। ये सभी के साथ परफेक्ट है। उम्मीद करती हूँ कि आज का वीडियो आप लोगों को पसंद आई होगी और हाँ, पसंद आई होगी तो प्लीज़ इसे लाइक और शेयर ज़रूर करें।